मूवी की स्टार्टिंग में हम सांतो नाम के एक गैंक्स्टर को देखते हैं वो बहुत जादा अमीर था आज वो अपने फ्रेंड पैंटलोप से मिलने के लिए आता है पैंटलोप कार का विजनेस करता था सांतो पैंटलोप से बात कर रहा था कि सब मरेंगे अब हमें सांतो की पूरी स्टोरी समझ में आई कि कि एक नॉर्मल परसन से गैंक्स्टर कैसे बना सांतो ये अपनी खुद की स्टोरी नरेट करते हैं हमें मूवी में बताएगा फ्लाश बैक में स्टोरी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि यंग सांतो अपने मॉम, टैड, अपने ब्रदर के साथ बोश्यानों में रहता था सांतो के फादर इससे पहले कुछ गलत काम करते थे सारी गलत चीज़ों को उने छोड़ देना था और इसी वज़े से वो बोश्यानों में आके वहाँ पर वो एक न्यू काम शुरू करते और अपने फैमिली के साथ रह रहे थे नेकसिन में हम पूरे फैमिली को डिनर करते देखते सांतो के फादर स्मोक कर रहे थे सांतो भी उन्हें कौपी करते हैं बहुत ही स्टाइल से सिगरेट पी रहा था फादर उस पर गस्ता हो गए और उसे सिलाप कर देते नेकसिन में सांतो और उसका बड़ा गैंश्टर था सांतो भी उसी की तरह बनना चाथा Nixian really यह दोने फैमिली एक दुसरी को बहुत पहले से जानते थे क्योंकि एक ही चायर में रहा कर दें इस Surf Road और मेंसे Lock , ईनके घर पर आ रही थी इस बात के बारे मेंcellent toward के डाड उसे specially बता देते हैं सांदो को उसमें इंट्रेस्ट नहीं था इसे वज़े से सांदो अपने फ्रेंट फ्रांस के साथ बाहर घुमने के लिए चला गया इस बात से उसके डाड बहुत जादा गुस्ता हो जाते हैं सांदो को बहुत पहला पुरा कहने लग गए परललल समझ गए कि सांदो नहीं चूराई होगी उन दोनों को पकड़ कर जेल में डाल देते हैं सांदो को डिरेक्टली चार मंस की जेल हो जाती है सांदो के पैरेंट्स के घर पर कॉल लगाया जाता है जो भी सिच्वेशन है इस सब कुछ बताया जाता है सांदो के फादर ने सांदो स्लीम नाम के दूसरे क्रिमिनल की सेल में था अभी अववी चोरी कर रहे ठींस कर रहे था तुसी नरस ने उसे स्माइल दिया था वह से अट्रेक्ट Crisp would भी कर रहा था सांतो खुद को प्लीज कर रहा था तो शलीम ने बात पकड़ ली इसके बाद उन दोनों में अच्छे दोस्त बन गए थे जडी से निकलने के बाद दोनों अपनी दोस्ती को कंटिनु करते एक सांत मिलकर बहुत सारी चूरिया करने लगते दीरे दीरे वह दोनों भी प्रोफेशनल गैंग्स्टर बनने लग गए थे एक दिन दोनों मॉल में घुसकर शोरी कहते दोनों पैसे लेकर भाग रहे थे तभी उन्होंने वहां के गार्ड को मार दिया वहां से भागने के लिए पैंडलोब उन दोनों की मदद करता है रात में फिर तीनों मिलकर एक यांग्स्टर था पारडाफ और यंटको जानता था इसलिए उसे बैटने देता है सन्टो को क्या क्या करना है प्लैन से समझाता है इसके बाक बाद फोरा ने उसे काम पर रख लिया वाडा वोरा उसे एक डायमंड लुटने का काम देता है दिटसांतियो पैंटलोब और स् उन्हें कुछ suspicious लगता है इसलिए बैंक की तरफ बढ़ने लगता है पैंडलोप जल्दी से उन दोनों को बाहर बुलाता है ओफिसर्स और इन दिनों की बीच में shooting स्टार्ट हो जाती है सांतो गाड़ी स्टार्ट करकर वहाँ से भागने लगता है ओफिसर्स ने काफी दूर तक इन दिनों को follow किया पर उन्हें हो पकड़ नहीं पाए उनका प्लान सक्सेस्फुल हो गया था और तीनों बहुत ही खुश थे स्पाड़ा वह खुश होकर सांतों को एक डायमंड गिव्ट देता है निक्स दिस सांतों अपनी बाकी फैमिली और फ्रेंड से मिलने के ठक रही थे सांतों फिर मरें गला से बात कर सोंता और दोनों में बहुत आज़ी बाते होती है वहां वर सांतों का वरतर आ ब्रेदर चलह आर गया था और कुष लोगों ने उसे बहुत पीटा था, सांतो उन लोगों का नाम अपने प्रेदर से पूचता है, ब्रेदर कहता है कि वो लोग कोई और ने, तो přोरा की आदमी थे, सांतो तो स्पार्डफोरा के लिए काम करता था, अब सान्टों decide कर लेता है कि अब वो खुद के लिए काम करेगा अपना खुद का नाम बनाएगा वो फिर खुद से गिड्नैपिंग स्टार्ट कर देता है slowly slowly सान्टों का नाम अलग-अलग किड्नैपिंग की वज़े से news में आने लग जाता है वो बहुत जल्दी मिलान शहर के फेमस गैंस्टर में शामिल हो जाता है सांतो अब भी उसके ब्रदर को किसी ने मारा था इस बात से बहुत गुस्सा था एक दिन वो प्लैन बनाता है और स्पाड़ा फोरा जब अकेला था तो उसे शूट करकर मार डालता है इसके बाद क्लेरली सांतो उस शहर का सबसे बड़ा गैंस्टर बन गया था स्पाड़ा फोरा को मारने के बाद सांतो मारिंगला के पास गया वो दोनों वहाँ पर इंटिमेट हो जाते हैं सांतो रिसाइड कर लेता है कि उसे मारिंगला के साथ शादी करनी है नेक्स जे सांदो और मरिंगला की शादी थी सांदो के वहाँ पर फ्रेंड्स और फैमिली सबाये थे शादी होने से पहले पुलीस सांदो को पकड़ कर ले कर जाती है मैं पता चलता है कि सांदा को जो डाइमन्स पाड़ा फोरा ने दिया था वो चुराय हुआ था और इसी वज़े से पुलीस उसे फाइंड कर रही थी जिस ज्योलर के हाँ पर उन्होंने उसे सेल किया था उस ज्योलर ने सांदो का नाम पुलीस को बता दिया था सांदो को पकड़ कर फिर पुलीस वहाँ से ले कर जाते है जब वो जेल जा रहा था तो यह पता चलता है कि मरिंगला प्रिगनन्ट है सांता को ले जाते हैं सब किसी तरीके से ग्रूफ फोटो लेते हैं सांतो को फिर पुलिस ले करके सांतो वहाँ पर भी फ़नी चीज़े कर रहा था सांतो फिर कुछ साल बाद जेल से रिलीज हो जाता है जेल से बाहर आने के बाद उसे पता चलता है कि मरिंगला को बेटा हुआ है और अब वो फादर बन चुका है सांतो अब एक न्यू बिजनेस ट्राइ करना चाता था इसलिए अब वो रियली स्टेट के क्राइम में इंटर करता है उसके वे में आने वाले हर एक आदमी को मार डालता है और इसी तरीके से अपने बिजनेस को एक्सपांड कर रहा था मरिंगला को इस सब चीजों के बारे में कोई भी आईडा नहीं था पर उसे शक हो रहा था कितने कम समय में सांतो इतने ज़्यादा पैसे कैसे कमा रहा है सांतो ने एक घर पाय किया इसमें वो मरिंगला को लेकर आया वो उसे बहुत पसना आता है अपने नए गर के बारे में बात करने के लिए पैंटेलियों के बास आया वहाब और उसे शोरूम में अनवल लाम की लड़की दिखती है उसे फर्स टाइम देखते हैं उसे अट्रैक्टेड हो गया था अनवला ने वहाँ एक गाड़ी तोड़ दी थी और ऐसी वज़े से एक आत्मी उस पर चिला रहा था सांतो उनकी बीच में आ जाता है और इस आदमी को मार कर वहाँ से भगा देता है सांतो यहाबर अनवला की मदद करकर उसकी नजरों में अच्छा आदमी बनने की कुशिश कर रहा था सांतो ने अनवला को अप्रोच करने से बहले अपनी वेडिंग रिंग भी निकाल रखी थी ताके आनवला को उसकी मैरेड़् के बारे में आईडया ना हो वहने बंवला से बात करने लग्ड यह वो कहता है कि मेरे भी घर को पेंट करना है उसे अपना बिजमेस कारण देती है उसे कहती कि मेरा मैनेजर तुम्हें अप्रोच करेगा इसके बाद वहाँ से चलीगी नेकसिन में हम सांतो और एनावेला को साथ में डीनल करते हैं सांतो एनावेला की बॉड़ी की तरफ ही देख रहा था जब वो जा रही थी तब भी उसे ही घूर रहा था सांतो उसे बुच्छता है कि क्या मैं तुम्हें ड्रॉप कर सकता हो एनावेला उसकी क्लोज आके उसकी पॉकेट से उसकी वेडिंग रिंग निकाल देती है उसे कहती है इगर जाने से पहले इसे पहन लेना नामेला को पता था कि सांटो married है पर फिर भी उसके साथ वो enjoy कर रही थी parallel में मारिंगला को देखते हैं जो सांटो से अब frustrated हो गई थी सांटो काफी रात घर पर नहीं आता था और उसे ज़ादा time नहीं दे पाता था मरिंगला को शक आता है कि शायद सांटो drugs का business करने लग गया है सांटो actual में अब वही करना चाहता था वो drugs की business में आता है और अच्छे से supplier से quality की heroine वो buy करता है अपनी city में अपने supplier को sell कर देता है इसे उसे बहुत अच्छे पैसे मिलते थे तो मरिंगला के साथ अब cheat करने लग गया था वो रात अनावेला के साथ ही बिताता था मरिंगला पूरी पूरी रात उसके लिए wait करती रहती थी सांटो अनावेला और अपने illegal business में पूरी तरीके से डूप कया था अनावेला से उसे physical pleasure मिल रहा था और अपने बिजनेस से उसे financial pleasure सांटो के business के बीच में gangster आ रहा था उसे खतम करकर अपने business में सब कुछ चीज़े normal करना चाता था इसके बारे में अपने दूसरे partner से बात करता है उसे उसे पता चलता है कि अगर उस gangster को मार देता है तो खुद फस सकता है सांटो फिर decide कर लेता है कि murder वो Slim के हाथों करवाएगा आगे चल कर कोई हाम हुआ तो उसमें वो फसेगा नहीं इस सब में वो Slim को frame करना चाता था क्योंकि अब इस business में Slim उसे कुछ जादा फाइदा करकर नहीं दे रहा था Slim कुछ drug से बहुत जादा addicted हो गया था और इसी वज़े से वो कुछ काम नहीं कर पा रहा था नेकसे इन में मरिंगला को अपने घर में एक father को बुलाते होए देखते है वो चाहती थी कि father उसकी family को bliss करे वो सांतो को फिर से वापस पाना चाहती थी वो चाहती थी कि फिर से सांतो उसके साथ time spend करे सांतो जाकर Slim से मिलता है और उसे convince करता है कि गैंक्स्टर को जाकर तुम्हें मारना पड़ेगा Slim यह सब करना नहीं चाहता था पर ना चाहती है सांतो की बात उसे माननी पड़ती है पैरलल में मरिंगला अपने बालों को काट लेती है उसे ऐसा लग रहा था कि अगर उसने कुछ sacrifice किया तो सांतो और उसके scenes यह सारे धूल जाएंगे अपने sacrifice की वज़े से सब कुछ ठीक हो जाएगा सांतो जब मरिंगला की यह सब बाती सुनता है तो उसे बहुत गुसा आ जाता है और उसने उसे directly slap कर दिया अब स्लीम उस गैंग्स्टर को मारने का plan बनाता है और यहाँ पर twist था सांतो उस गैंग्स्टर के साथ स्लीम को भी मारना चाता था इसी वज़े से उसने उसे काम दिया था जिस गैंग्स्टर को मारना चाते थे वो गैंग्स्टर खुद से ही मर गया सांतो विर अपने गैंग मेंबर की मदद लेकर स्लीम को मार डालता है वैसे भी अब partnership में सांतो को काम करना ही नहीं था तो उसकी सारी problem सौल हो गई थी सांतो ने अब अनावेला के साथ शादी करने का decide कर लिया था इसके लिए उसे वो प्रपोस करता है अनावेला इसे surprise हो गई और उसे kiss करने लगके वो इस marriage को accept कर लेती है सांतो अबने बड़े बेटे के जरिये मरिंगला तक एक message पहुचाता है उसे कहता है कि अब वो family के साथ नहीं रहेगा वो अब अनावेला के साथ ही रहना चाता था ये बात सुनकर मरिंगला को बहुत बुरा लगता है नेकसिन में मरिंगला अनावेला से मिलने के लिए गई उसे confront करती है कहती कि सांतो एक gangster है वो हैती कि तुम जैसा सोचती हो वैसा सांतो कोई business man नहीं है वो सब कुछ illegal चीज़े करता है अब जब तुम सांतो के साथ हो तो उसके हर एक illegal चीज़ में तुम उसकी partner हो अब मैं उसके साथ नहीं रहने वाली ये सब कहे कर वो वहाँ से चली जाती है अनावेला को realize होता है कि वो बहुत गलत थी नेकसिन में सांतो जब अनावेला की घर पर आता है से एक week के लिए समय दिया था सांतो को अपने business में आजकल थोड़ा सा loss हो रहा था इसी वज़े से उन लोगों ने business से उसे निकालने के लिए धमकी दी थी सांतो इस बात से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उनी सब लोगों को मार डालता है इन crimes की वज़े से सांतो को पुलिस officer पकड़ कर लिकर जाते है मरिंगला फिर उसे मिलने के लिए आई उसे बातो बातो में वो बता देती है कि एक दुसरे शहर में तुम्हें हो ट्रांसपर करने वाले है वहाबर हमारे lawyers तुम्हें छुड़वा लेंगे सांतो जब इस शहर का नाम सुनता है तो उसे realize हुआ कि मरिंगला उसे उसी शहर में डालना चाहती है जहाब पर सांतो के बहुत सारे enemies है अगर उस जेल में जाता है तो उसकी death हो जाएगी सांतो ने मरिंगला पर जो cheat किया था इनी सब चीज़ों का अब वो बदला ले रही थी सांतो इस बात से बहुत disturb हो जाता है उसकी mental condition भी धिरे-धिरे खराब होने लगती है उसे कुछ भी करकर इन सब चीज़ों से निकलना था उसे बता था कि अपने सारे illegal चीज़ों के बारे में अगर उप पुलीस को information दे देता है तो उसे फिर छोड़ दिया जाएगा उसने फिर पुलीस के साथ इसे के बारे में बात किये और सारी information उन्हें देती सारे उसके partners, सारे criminals और उनके साथ साथ पैंटलोग को भी अरेस्ट कर लिया जाता है गवर्मेंट फिर उसे छोड़ देती है जेल से छुटने के बाद हम सांतो का एक रैंडम सी लड़की के साथ देखते है उसके साथ flood करने लगता है हमें ये भी पता जलता है कि सांतो अब अपनी family के साथ नहीं रहता है उस लड़की के साथ walk पर चला जाता है वो अपनी life में एक new start करने वाला था और इसी तरीके से movie end हो जाती है हमेशा सांतो उसके पास जो चीज थी से satisfied नहीं था उसे और कुछ चाहिए था और इसी वज़े से उसने सब कुछ बरबाद कर दिया फाइनली सब कुछ खोने के बाद आप इस नहीं start हो करना चाहता है अगर आपको explanation अच्छा लगता है तो प्लीज से like और comment जरू कर दिजएगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज चैनल को subscribe कर दिजए और बेल न अडिशन आइकों दोने मत भूलिएगा हम वे से मिलेंगे और इनमों के साथ तब तक लिए thank you आप अपने आपका खैल रखिया